बहुत स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं मेच्वर प्राइम आपके साथ मैं हूं पंकश रोतेला बात आतंगवाद की होती है बात पाकिस्तान की होती हो और पाकिस्तान की तरफ से नापाक हरकते की जाती हैं कई मर्तबा ऐसा दिखा गया है और शायद वक्त वक्त पर ये कहा गया कि पाकिस्तान सुधर रहा है लेकिन उसकी हरकतें अभी भी चारी है अलग अलग तरीके से अलग तोर तरीके अपना कर वो भारत में अपने मन्सूमों को कामियाब बनाना चाहते हैं जो आतंकियों को पाकिस्तान पाल रहा है पोस्ट भी रहा है बात अगर पं फेका गया जो हाला की वक्त रहते पुलिस के हस्ते चड़ा है पुलिस को मिला है और एक बड़ा खुलासा हुआ क्योंकि ये शाजिस थी जो नाकाम हो गई ये किसके लिए हतियार ब्रोन के जरीए गिराए गए थे ये सबसे बड़ा अब सवाल रहेगा चुनौती रहेगी व हमारे साथ रख्षा विश्यशक मौझूद है रच्षा विश्यशक डियस धिलो साब है स्वागत है सर आपका मैं जाना चाहता हूं ये पाकिस्तान की तरफ से बार-बार हरकते तो होती हैं लेकिन देखिए अब ये हरकतों को करने का तरीका भी बदल रहा है जम्मु कश्म दुकों का गिराया जाना क्या कहता है वार्फिर का क्योंकि ये कॉस्ट अफेक्टिव और इसमें कोई ज्यादा एफट नहीं लगती है हमें देखना पड़ेगा कि ये सीच का कि लास्ट दिसंबर में पाकिस्तान का एक बड़ा डैलिकेशन चाइना गया था ड्रोंस के बहुत बड़ी उन्होंने ड्रोंस की खरीदी है अब पाकिस्तान को अगर इस तरह के जो सरद के पाथ जा सकते हैं तो कहां करने हैं वह भारत के खिलाब ही यूज करने हैं तो वह अभी यह उसी का असर है क्योंकि उनको वह ड्रोंस की खेप मिल चुकी है और ड्रों एक ऐस कि अदर की नीचे लेंगे वँपर सब कश्मीर लगी है फो आद्मी का निकलना वहां से बहुत मुश्कल है इसको क्र Travis को श्रॉस कराना बहुत असान है यह बडा ब्लॉब रेडार की पकड़ में नहीं आता है और सबसे ज्यादा जो इसका एफेक्टिव है कि पैनिक ज्यादा करता है जिस अलाके में देखा जाता है क्योंकि स्लो स्पीड होता है तो बहुत लोग इसको देखते हैं और डर पैदा होता है कि यह क्या चीज है बॉम गिराएगा कहां गिराएगा और जब तक हम रेक्ट करते हैं कई वर वह वापस भी चला जाता है एक तरह से पैने क्रेट करने के लिए हथ्यारों का जपीरा इससे फेका जरूर जाता है पर वह बहुत चोटा होता है कोई सब कार्तूस भेग दिए दिए इससे डैमेज उतना बड़ा नहीं ह होगे जतना पैनेक करें तक किया जाता है और स्कूर сов को कहता। और कुछ डप्लाइमेंट उनकी हमेशन द्रोन को ढूंडती रहे कि इधर ड्रोन आया था क्या गिराया क्या नहीं गिराया जैसा कि अभी पंजाब में हुआ साथ तारिकी रात को यह आया तो दो दिन तक्रीमिन लग जाते हैं यह पंजाब को गाउं में गिराया जाना देखिए एक तो यहां तक उसका तारगेट क्या था यह तो आगला सवाल होगा यह किसके हातों में पहुँचने वाला था Arrow ही आगला सवाल होगा लेकिन आप आप हने गौर किया सर टीफिन बच्चों के जो होते हैं वो बम क्योंकि आमुमन और चीजें होंगी तो उसको लोग पहचाल लेंगे लेकिन जैसे बच्चे हैं वो उनका ठीपन होगा तो बच्चे उसके दज़्दिक जरूर जाएंगे उससे देखकर या इस तरीके से कुछ कह सकते हैं तो यह क्या समझे क यह सतनता दिवस को लेकर कोई शाजिश थी इन्हें कहां तक पहुंचना था किसके हातों में जाना था वो तो पच्चा हुआ गाउवालों का कि उन्हें बनक लग गई उन्होंने पुलिस को कॉल किया देखिए सतनता दिवस से पहले कि काफी रहसल चलती है स्कूल के बच् कि जो स्कूरिटी फोर्सेज कई बरी चूप कर सकती है इसलिए एक ऐसा जो मोडम है मीडियम है चुना गया है कि जिस पे ज्यादा शक ना हो कि जब बच्चे जाते हैं नौर्मली उनके बैग में टिफन होता है तो इस टाइप की जो कारवाई करी गई है खासका रिपब्ल दोबारा पंजाब में मिलिटन्सी किस तरह रवाई करी है तो हर मौके की तलाश पर ढूंडते हैं और उसी में ये एक मौका उन्होंने देखा कि पंजाब में किस तरह चीजों को दोबारा बढ़काया जाए भारत की तरफ से स्टेंड क्या होना चाहिए जिलू साथ क्यों हम यह सुचते रहे के ड्रोन था क्या था यह जाज परताल चल रही है अपको नहीं लगता कोई लेना चाहिए इस पर वह भी क्विक बहुत जल्दी देखिए क्विक एक्शन तो जो बार्डर पे है लिया जा रहा है पर अगर खास तरह से आप पंजाब की बात करें पंजा पंजाब के लोग इस चीज में बड़ा सहयोग करते हैं जो जम्मू किश्मीर में थोड़ा बहुत कम होता है क्योंकि मिलिटन्स का थोड़ा इंफुलेंस है वहां धर्म का एंगल भी थोड़ा ज्यादा है पंजाब में लोग यह टेरिरिजम के एंगल को बहुत सफर किया ह पंजाब के लोग जब ऐसी कोई घटना होती है तो तरंथ पुलिस आर्मी करते हैं काफी अलर्ट है हमारे बॉडर एरिया के लोग क्योंकि बॉडर एरिया के लोकों ने ही सब चाहिए कर्फू में आंतकबाद में सब्सक्राइब कि दुबारा किसी तरह पाकिस्तान की कोई हिमाकत से वहां पर वैसा महौल बने पंजाब में जिराय चाने का कोई विशेश मतलब समझ सकते हम पंजाब को नौजवान जो हमेशा से हर अंदोलन में हर चीज में हर एजीटेशन में बढ़ चड़के हिस्सा लेता है तोड़ा भावुक ताइट के लोग है यहां पंजा और रिलीजिस मसले पर इन्वाल करके उनको जो राष्ट बुरुदी कारवाईयों में लगाया जाए तो यह हमेशा क्योंकि पाकिस्तान की कोश्चें बार भार फेल हो चुकी है पाकिस्तान को करता है कि इंसरजेंसी को रिवाइव किया जाए भारत में और पंजाब में य इस तरह चोटी मोटी घट्रों से पाकिस्तान हमारा कुछ नहीं बिगार सकता है उसको जरूर संभालना होगा और यह संभालना पड़ेगा हमारी इंफोर्मेशन शेरिंग के द्वारा की लोगों को पता रहा कि इस तरह का अबजेक्ट है इस तरह की चीज गिराता है तो त कुछ दिनों में देखा गया अलगलग मुख्य मंत्रियों को पंजाब मेंसेमें ने की ऊचिक्ताम प्र prophets को करते हैं कंघाब में कुछ होता हैं दोस्तान में कुछ होता है तो तो इनको बाहर जो इंडियन अमेशी के सामने प्रदर्शन करने के लिए कौन सब्सक्राइब करता है अब पाकिस्तार में नंकाना साथ गुर्दवारे पर अटैक हुआ तो यह पन्नू बगारा कोई नहीं बोले क्योंकि उनको पता है कि इनके वहां बैठे हैं अगर वहां ब के नाम पर चाहे खालेस्तान के नाम पर यहां आंतक बात को बढ़काया जाए दुबारा अंडरेस्ट पैदा करी जाए और इन लोगों ने जो बाहर बैठे हैं विदेश में बैठे हैं अपनी रूटियों सेकनी है इन्होंने प्लिटिकल असाइलम लिए हुए इन्होंने प्लिटिकल असाइलम पर बुलाना चाहते हैं अपने दंदे चलाना चाहते हैं अगर हिंदुस्तान के स्टेंड को देखा जाया आतंगवाद को लेकर दुनिया के पटल पर किस तरीके से कितनी गंभीटा से स्टेश ने बात रखी है वह हम सब चानते हैं लेकिन उन सब के बावजूद भी ऐसा लगता है कि पाकिस्तान पर दवाव बन तो रहा है लेकि फिर भी वह दवाव नहीं बन पार आए जिससे क्यों अपनी हरकते बिल्कुश बंद कर दे यह वहां जो आतंकी है उन आतंकियों पर नकेल कर सके यह देखिए पाकिस्तान में बेशक डेमोक् अगर जब तक चलेगा तो वह उनकी सुपरमेसी रहती है डेमोक्रेटिकली लेक्टर जो भी है वह एक तरह से फापेटी साबित हुआ अभी तक पाकिस्तान में पिछले चौतर सालों में को क्योंकि जो तार है आंतक के तार पैसे के तार पंडिंग के तार वह सब आयसाई और पाकस्तान आर्मी के हाथ में रहते हैं पाकिस्तान आर्मी एक हैत्तर की लडाई के बाद हमेशा इस फ्ल्हक में इस कहीन कहीं से और श lleश्म को और जाला तर्कीफ कह लिजिए यह शाजिस नई तरीके से रची जा रही है इसको भी डिफेंट करना होगा इससे भी लड़ाई लड़नी होगी हिंदुस्तान को देखे बिलकुल लड़नी होगी पर उमीद बहुत अच्छी बनी है कि देश में आप भेज़ें और हतियार गिराएं यह इतना असान है कि ड्रोन के जरीया आप थ्यार तो बेज़े जा सकते हैं पर उतनी तादाद में नहीं बेज़े जा सकते कि जिससे कोई वाइबल इंसर्गेंसी यहां पर पैदा करी जाए एक पैनिक क्रेट किया जा सकता है जो उसमें अभी इनिशल फस्ट फेश में वह कामजाब हो गया है ऐसे पहले होता था जो टेक्नीक है खर बाकी तो आर्मी अपने लेवल पे जो कर रही होगी पर जैसे जैमर लगाए जाएंगे क्योंकि यह रेडियो फ्रक्वेंसी पर काम करता है और किस तरह के उनके पास रेउन है उसको स्टड़ी करके उस तरह से जैमर लगाएंगे तो वह बार्डर के इस ड्रोन के साथ जो ग्राउंड का लिंक है उसको किसी तरह जैम करते हैं ब्रेक करते हैं कंदूज कर देते हैं तो हम इसमें भी बहुत जल्दी काबू पालेंगे ऐसी कोई बड़ी खत्रे की बात नहीं है यह नहीं बिल्कुल है देखिए बार्डर के पास भी जो नो मैंस ल तो हमारी फैंस लगी हुई है वह तक्रीमन पांसों मीटर अंदर है हम बॉर्डर के उपर जहां लाइन ऑप कंट्रोल है जहां हमारी इंटरनेशनल बाउंडरी है वहां पर फैंस नहीं है हम पांसों मीटर के अंदर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते हैं तो इसी तरह यह कि वाइलेशन है सीरिस वाइलेशन है हम किसी ड्रोन रेडार एरक्राफ्ट को दूसरे कंट्री के अंदर नहीं बैश सकते हैं तो यह उसके जो डिप्लोमेटिकली भी स्टैंड लेना होगा कि इस तरह से कैसे कोई भी चीज जो उड़ने वाली है हमारे एरस्पैस में आ जा लेकिन तस्वीर तो यह दिखी कि आईडी आगी हैंड आगे बम आगे टीफन बम आगे कार्टूस आगे समाम चीजे तो आ गई चलिए वक्त थोड़ा कम है बहुत शुक्रिया आप हमारा साथ जुड़े आपने वक्त निकाला लेकिन इस चुनोती से भी अब हिंदुस्ता को निपटना होगा बहुत शुक्रिया आप कमारा का जुड़ने के लिए